सो गाइस नमस्कार, welcome to my channel LEARN PRO. LEARN PRO channel में आपका हार्दिक स्वागत है। जैसे कि आप जानते हैं, हमने NCERT SUMMARY SERIES को स्टार्ट कर रखा है, जिसमें कि मैं आपको क्लास सिक्स टू क्लास ट्वेल्व सारे के सारे NCERT के चैप्टर इजी लैंग्वेज में और जो भी आपके काम का रहेगा सिर्फ वही कवर करते हुए मैं आपको पूरी की पूरी NCERT कवर करवा दूंगा। आज हम वैसे चैप्टर एट में पहुंच चुके हैं। चैप्टर एट में जो कि NCERT class six का लास्ट चैप्टर है, द वाइल्ड लाइफ एंड वेजिटेशन, जो कि आपका लास्ट चैप्टर है, उसको हम यहाँ पर कवर करेंगे। इसमें सिर्फ आपको इजी हो जाएगा किसी भी तरीके से कोई भी चैप्टर को कवर करना। तो आइए शुरू करते हैं NCERT class six का लास्ट चैप्टर, चैप्टर नंबर एट। और चाहे तो आप इसके नोट्स फॉर्म कैरी कर सकते हैं या सिर्फ और सिर्फ इन्हीं वीडियो को, लेक्चर्स को देखकर आप अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू को कवर कर सकते हैं। तो आइए आज हम अपने लास्ट चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। Chapter number eight, that is your climate, vegetation and wild life. देखिए, जो हमारा वेदर है उसका मतलब क्या होता है। Weather is about day to day changes in the atmosphere. जो भी हमारे एटमॉस्फेयर में डे टू डे यानी कि हर दिन जितने भी बदलाव होते हैं उनको हम एटमॉस्फेयर कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, मेजर सीजन्स जो हमारे देश में हैं, जिसको हम मौसम बोलते हैं, उनको लगभग एक, दो, तीन, चार कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है। सबसे पहला सीज़न विंटर सीज़न जो कि अभी चल रहा है, कोल्ड वेदर जो कि दिसंबर से लेकर फरवरी तक होता है, हॉट वेदर जिसको हम समर यानी कि गर्मियाँ बोलते हैं जो कि मार्च से लेकर मई तक होता है, साउथ वेस्ट मानसून सीज़न जिसको हम रेनी सीज़न बोलते हैं जो कि जून से सितंबर तक होता है। देखिए, एग्जाम में ये क्वेश्चन कई तरह से बन सकते हैं, इसलिए मैं आपको सिर्फ वही NCERT में से करवाऊंगा जो कि आपके लिए पढ़ने के लिए इंपॉर्टेंट है। तो साउथ वेस्ट मानसून सीज़न यानी कि रेनी सीज़न जो कि जून से सितंबर के बीच में होता है। तो देखिए, जो लास्ट होता है वो है सीज़न ऑफ रिट्रीटिंग मानसून यानी कि ऑटम जो कि अक्टूबर से नवंबर के बीच में होता है। आगे देखेंगे, सबसे पहला आगे देखेंगे, आ, ये जो वर्ड रिट्रीटिंग है इसका मतलब होता है जब मानसून वापस लौटते हैं। हॉट वेदर सीजन और summer season. In the hot weather season sun rays more or less directly fall in this region. देखिए हॉट वेदर सीजन में क्या होता है कि जो सन रेज होती हैं वो डायरेक्टली हमारे एरिया पे पड़ती हैं और टेम्परेचर बहुत हाई हो जाता है और कभी-कभार इसमें हॉट एंड ड्राई विंड्स भी चलती हैं जिन्हें लू कहा जाता है, जो कि दिन के समय बहती हैं। एग्जाम में क्वेश्चन बन जाता है कौन से सीज़न में या हॉट एंड ड्राई विंड्स को क्या कहते हैं, उसको लू कहा जाता है। आगे देखिए साउथ वेस्ट मानसून सीज़न और रेनी सीज़न। जो हमारा साउथ वेस्ट मानसून सीज़न होता है, रेनी सीज़न होता है, this season is marked by onset and advance of monsoon. ये जो सीज़न होता है इसमें मानसून की शुरुआत होती है। कैसे होती है? Wind blows from Arabian Sea, जो विंड होती है वो अरेबियन सी तथा Bay of Bengal, wind blows from Arabian Sea and Bay of Bengal toward the land. Arabian Sea से और बे ऑफ बंगाल से जो हवा होती है वो ज़मीन की तरफ चली जाती है। देखिए ये हमारा साउदर्न पार्ट है। जब दोनों ही तरफ से अरेबियन सी से और बे ऑफ बंगाल से ज़मीन की तरफ हवाएँ चलती हैं तो ये अपने साथ बारिश लेकर आती हैं। इन हवाओं में क्या होता है, इन विंड्स में क्या होता है, मॉइस्चर पाया जाता है, जिसकी वजह से जब ये विंड टकराती हैं माउंटेन बैरियर से, देखिए हमारे देश में पर्वत श्रृंखलाएं होती हैं, जब हवाएँ हमारे देश के पहाड़, पहाड़ों से, पर्वतों से टकराती हैं तो अल्टीमेटली वहाँ पर क्या होता है, ये लोग, ये जो हवा होती है ये बारिश करती है। आगे देखें सीजन्स ऑफ रिट्रीटिंग मानसून और ऑटम। जब मानसून वापस आता है उसको हम बोलते हैं autumn season. Winds move back from mainland to the Bay of Bengal. जब हवा वापस बे ऑफ बंगाल की तरफ जाती है, this is season of retreating monsoon, और इनको हम वापस जाते हुए मानसून कहते हैं। मगर ये जो वापस जाते हुए मानसून होते हैं ये southern part of India, Tamil Nadu में, आंध्र प्रदेश में ये बारिश का कारण बनते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन बन जाता है कौन से मानसून तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में बारिश का कारण बनते हैं और उन मानसून को हम क्या कहते हैं, उनको हम बोलते हैं retreating monsoons. However, the climate is about the average weather condition, which has been measured over many years. The climate of India has been broadly described as monsoon type. और हमारा जो क्लाइमेट ऑफ इंडिया है उसको हम मानसून टाइप सीजन बोलते हैं। Monsoon is taken from the Arabic word. Exam में क्वेश्चन आ जाता है, जो हमारा मानसून है वो एक अरेबिक, अरब भाषा का शब्द है जिसे मौसम कहा जाता है।
इसका मतलब होता है सीजन्स। अरेबिक भाषा का शब्द है मानसून, मौसम, जिसका मतलब होता है season. Due to India's location in tropical region most of rain is brought by monsoon winds. और हमारा जो इंडिया है वो ट्रॉपिकल रीजन में आता है, इसकी वजह से यहाँ पर जो रेन होती है वो मानसून विंड्स की वजह से यहाँ पर रेन आती है। Climate of place is affected by location, altitude, distance from sea and relief. किसी भी जगह का क्लाइमेट उसकी लोकेशन यानी कि स्थिति, एल्टीट्यूड यानी कि ऊंचाई नीचाई, डिस्टेंस दूरी किससे, समुद्र से, और उसके हाइट पर डिपेंड करता है। Therefore we experience regional difference in climate of India. इसलिए इंडिया में क्या होता है, हर स्टेट में या आप बोले साउथ में, नॉर्थ में, ईस्ट में, वेस्ट में अलग अलग तरह का क्लाइमेट पाया जाता है। हमारे देश में माउंटेन रोम जो मैं जो कि मेघालय में है, सबसे ज़्यादा वहाँ पर रेनफॉल होती है। Whilst in particular year it might not rain at all in Jaisalmer in Rajasthan, यानी कि जैसलमेर राजस्थान में कभी बारिश नहीं भी हो सकती है। Grasses, shrubs and trees which grow on their own without interference or help from human being are called natural vegetation. जो भी ग्रासेस, घास, झाड़ियाँ, पेड़ जो बिना किसी इंसान की सहायता से उगती हैं उनको नेचुरल वेजिटेशन कहा जाता है, प्राकृतिक वनस्पति कहा जाता है। टाइगर हमारा नेशनल एनिमल है, आप सभी जानते हैं। ये देश के बहुत सारे पार्ट्स में पाया जाता है। गिर फॉरेस्ट गुजरात में एशियाटिक लॉयंस का घर है। एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है एशियाटिक लॉयंस कहाँ पाए जाते हैं, गिर फॉरेस्ट में। Elephants are one owned rhinoceros जो होते हैं वो असम में पाए जाते हैं। एक सींग वाले जो गेंडे होते हैं वो राइनोसोरस जिनको बोलते हैं वो असम में पाए जाते हैं, और एलिफेंट्स कर्नाटका और केरला में पाए जाते हैं। तो इसी के साथ हमारा जो लास्ट चैप्टर था wild life and vegetation geography का NCERT का वो ख़त्म होता है। इसके बाद मैं NCERT class 6 की हिस्ट्री स्टार्ट करूँगा। आपको क्या करना है, इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है, ताकि नेक्स्ट वीडियो आपको जल्दी से मिल सके। और मेरा मकसद मेन यही है कि आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, आप बहुत ही कम टाइम में ईजी तरीके से और बहुत ही शॉर्ट फॉर्म में NCERT के समरी सीरीज़ के नोट्स जो मैंने बनाए हैं आप तक ईजिली पहुंच सके। मिलते हैं जल्दी ही अपने नेक्स्ट वीडियो में NCERT SUMMARY SERIES के CLASS 6 की, NCERT SUMMARY SERIES की CLASS 6 की। थोड़ी सी कनेक्शन प्रॉब्लम हो गई है, एक मिनट ज़रा वेट करिए। हम्म, तो जल्दी ही हम्म, जल्दी ही आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। आज हमने NCERT class 6 की जो ज्योग्राफी है वो ख़त्म कर ली है। कमेंट करके बताइएगा कि आपको कैसी लगी, और मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में NCERT की क्लास 6 की हिस्ट्री स्टार्ट करूंगा, और आपकी मुझे कमेंट्स का वेट, वेट रहेगा कि ये सीरीज़ कैसे लगी, जिसका मकसद आपके लिए बहुत कम टाइम में शॉर्ट फॉर्म में NCERT पहुंचाना है, ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। आप शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching, thank you, signing off. Raman Sharma, learn pro channel को सब्सक्राइब करते हैं। Thank you so much.